राजस्तान के नियापेतो, हिंदुस्तान के नेता, पालेट साथ, किसानों के नेता प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के पूरु अध्यक्ष समानी नार्याण सिंग जी, समानी एहमयाराम जी, दिभेंदर सिंग जी, मंच्वे विराजमान तमाम नेतागन, उपस्तित नौजवा और कब तक लोगे, और क्या लेना चाहते हो, और कब तक लेना चाहते हो, ये बता दो, बार बार हम कह चुके, अभी मीडिया के सामने, समानी नार्याण सिंग जी, मैंने मुखमंद्री जी के कारले में फोन लगाया, और पूछा भाई कि पैसे का हिसाब को हम दे रहे, मैं आ जाओं गया, तो आज तक तो बुलायें नहीं, ये मीडिया वाले साथे सुन रहे हैं, अगर मुखमंद्री जी बुलाएं तो मुझे बुला लेना पूरा हिसाब देंगे, और आप 35, 15 करोड की बात कर रहे हो, आप पता दो कि पैलेट साब को मुखमंद्री कब बनाओगे, हम दे देंगे, ये जनता सब कुछ देना चाहती है आपके लिए, तन, मन और धन देना चाहती है, इनकी परिक्षा जाजा मतलो, पैलेट साब समय मजबूत होता है, और ये चेरे की चमक भी समय के अनुसार होती है, जिस चेरे की चमक से हम जीत के आए, उसको फिकान नहीं होने देंगे, मैं कहता हूँ, अगर आपका चेरा नहीं होता, तो हमें विधायोक नहीं होता, तो ऐसे चेरे को कुर्बानी नहीं देने देंगे, किसी भी कीमत पे कुर्बानी आपकी नहीं देने देंगे, आप सिरिप यह बता दो, लोग हच्चारों हच्चारों किलोमेटर से आपसे मिलने के लिए आ रहे हैं, सैक्डों किलोमेटर से आपके साथ पेदल चलने आ रहे हैं, मेरे जैसा साथी एक किलोमेटर नहीं चल सकता, आप डेड़ सो किलोमेटर पे देल चलके आ रहे हैं ये नोजवान साथी अपने पाउं के छाले भूल गए ये सिरिफ बाशन सुनने नहीं आ रहे हैं ये सिरिफ आपका मार दर्शन लेने आ रहे हैं और इनमें एक इललग है जो ये दूप में खड़े वे साती हैं ये चाते हैं पाइलेट साब आज कुछ काम कर रहे हैं इनका दिल ठंटा हो इस गर्मी के अंदर ये गर्मी जो इनके अंदर पड़ी हुई है ये पार्टी को खतम कर देगी